सभी दर्शकों को नमस्कार, मैं अश्विनी साथ, आप देख रहे हैं इंडिया Deepotsav न्यूज़। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में अब ठंड का मौसम धीरे धीरे शुरू हो गया है और जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं वो उत्तर प्रदेश के बांदा जिला शादी मदनपुर गांव की क्षेत्र की ये तस्वीरें हैं। आप देख सकते हैं यमुना का किनारा है, लोग सुबह पाँच बजे का टाइम है और आप सभी को गुड मॉर्निंग, क्योंकि सुबह हो चुकी है और सुबह के साढ़े पाँच बज चुके हैं, तो सभी लोग उम्मीद करता हूँ जग गए होंगे। आप देख सकते हैं गाड़ियों का आना जाना शुरू हो गया है ब्रिज से और सूरज भी निकल आया है और ये ब्रिज की तस्वीरें दिखा रहे हैं। धीरे धीरे अब यहाँ पे ठंड बढ़ती जाएगी उत्तर प्रदेश में और कोहरा पड़ने लगता है। पर दोस्तों यहाँ का जो मौसम है बहुत ही सुहाना है, बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं बच्चे भी सुबह सुबह वॉक टाइम में निकलते हैं। और दोस्तों यहाँ का जो वातावरण है एकदम स्वच्छ और शुद्ध है। यहाँ दिल्ली जैसा प्रदूषण नहीं है कि केजरीवाल सरकार के राज में जो दिल्ली में प्रदूषण वाली प्रॉब्लम जो बनी हुई है वो अब जैसे जैसे ठंडी बढ़ेगी तो वहाँ और और आप यहाँ देख सकते हैं जो वॉकिंग टाइम पे ये सब निकले हैं। ए, तो यहाँ पे ये जो ब्रिज में अब धीरे धीरे जैसे जैसे ठंडी बढ़ेगी लोगों का आना जाना शुरू रहेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो मछुआरे हैं वो अपना शिकार पानी का भी ए, काम कर रहे हैं। और यहाँ पे हम आपको सूरज की डबल तस्वीरें दिखा रहे हैं जो उसकी परछाई दिख रही है यमुना नदी में। खास करके हमने ये सीन इसलिए लिया है। और यहाँ कुछ लोग भी आपको दिख रहे हैं। ये साढ़े पाँच बजे की तस्वीरें हम आपको सुबह की दिखा रहे हैं। तो ये यहाँ पे कुछ लोग हैं या बच्चे हैं, ये यहाँ पे देखो नहा रहे हैं, किस तरह से डुबकी मार मार के नहा रहे हैं। और काफ़ी ठंड है सुबह की, इतना जो है वो नहीं है, ठंड काफ़ी है। जिस समय हम यहाँ आए आज सुबह में पाँच बजे से पहले निकले थे घर से कि आज कुछ नई तस्वीरें और नई खबर, नई न्यूज़ जो है आपको मिलनी चाहिए। तो आज की मॉर्निंग टाइम पे जो आपको हम ये तस्वीरें दिखा रहे हैं, ये यमुना नदी के किनारे की तस्वीरें हैं और चिल्ला ब्रिज जो लगता है वो चिल्ला ब्रिज की तस्वीरें ये हम आपको दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो यही चिल्ला ब्रिज है और गाड़ियों का आना जाना शुरू है। अभी फ़िलहाल सुबह सुबह में यहाँ सिर्फ ज़्यादातर वॉकिंग टाइम वाले हैं, एक्सरसाइज वाले हैं। आप देख सकते हैं शिकारी हैं जो अपना जो है शिकार के लिए नाव लेके चल दिए हैं। तो इस तरह से ये जो यमुना नदी में है ये सब शिकार पानी का कार्यक्रम और ये, ये चलता रहता है। इनका जो कामकाज है यहीं पे अपना शिकार पानी खेलते रहते हैं। मछली मारने का काम है इनका।
जो तस्वीर हम दिखा रहे हैं, यही नावें अभी रह गई हैं जो चलाने चलती हैं छोटी छोटी इसे सुर्री भी कहा जाता है यहाँ उत्तर प्रदेश की भाषा में, और हर जगह तो छोटी नाव भी कहा जाता है। यहाँ की भी स्थिति पहले ऐसी ही थी कि पहले यहाँ नाव बोट ही चलते थे। बहुत बड़ा पार्ट है ये जमुना नदी का। अब तो पहले फिर पीपे का पुल बना, पीपे का पुल बहुत दिन रहा, करीब करीब चालीस से पचास साठ सत्तर साल से ज़्यादा पीपों का पुल रहा, लेकिन अब वो सब कुछ ख़त्म हो गया है और अब यहाँ पे दो दो पक्के पुल बन गए हैं। तो अब सुविधा और गांव वालों को बहुत ही अच्छा हो गया यहाँ पे कि बांदा कानपुर के लिए जो हाईवे निकल गया है उसके लिए बहुत बड़ी बात है, अच्छी बात है। ये जो सुबह की तस्वीरें हैं इसलिए आपको थोड़ी सी धुंधली दिख रही हैं। एकदम पाँच बजे की तस्वीरें ये हम आपको दिखा रहे हैं। सुबह का आप टाइम देख सकते हैं एकदम से। यहाँ लोगों का आना जाना शुरू हो जाता है और जैसे जैसे ठंडी बढ़ेगी यहाँ ज़्यादा लोग देखने को मिलेंगे, क्योंकि यहाँ का सुबह का जो वातावरण, जो मौसम होता है बहुत ही शुद्ध होता है, साफ़ होता है। जैसा कि हमने कहा कि यहाँ दिल्ली जैसा प्रदूषण नहीं है यहाँ पे। जो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे सभी लोग, महिलाएं, बच्चे सब वॉकिंग टाइम करने के लिए निकलते हैं एक्सरसाइज के लिए। आपको हम ये यमुना नदी की झील जैसा जो सीन दिखा रहे हैं, ये एक उसमें बन जाया करता है यमुना नदी में। बच्चे हैं यहाँ पे आए हुए हैं। ठंड है काफ़ी है, इतना ज़्यादा नहीं, करीब पंद्रह से बीस परसेंट ठंड तो यहाँ है ही। और ये जो बैलगाड़ियाँ आप देख रहे हैं, इन बैलगाड़ियों को देख के हम आपको नदिया के पार जो फिल्म आई थी उसकी याद दिलाती हैं। जब जब ये बैलगाड़ियाँ आप देखोगे तब तक आपको नदिया पार की फिल्म की याद ज़रूर आएगी। इसलिए हम ये बैलगाड़ी सुबह सुबह में कहीं से अपना कुछ मोरम वोरम का काम करते वो छोड़ के आए होंगे। और ये ब्रिज है, आगे रेत निकल आई है, जिस ब्रिज की हम तस्वीरें दिखा दिखा के, पानी का अंबार दिखा दिखा के आपको बाढ़ के टाइम में दिखाया, वही ये यमुना नदी है और उसी का पानी अब पेटे में आ चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ रेत निकल आई है, बीच में ये रेत निकली हुई है जहाँ हम दिखा रहे हैं। इसी तरह से जब रेत निकल आती है, कुछ लोग यहाँ पुल में ही एक्सरसाइज कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि पुल में ही वो एक्सरसाइज कर रहे हैं। ये तस्वीरें सुबह सुबह की तस्वीरें हैं, साढ़े पाँच बजे की, और यहाँ भी रेत निकली हुई है। तो पहले जो है यहाँ पे ऐसा ही हुआ करता था, बहुत नाव बोट और यहाँ लोगों का आना जाना शुरू हुई है। अभी सुबह सुबह है इसलिए गाड़ियाँ कम आती हैं। और यहाँ ज़्यादातर शिकारी हैं, ज़्यादातर उनका काम रहता है सुबह सुबह नदी में जाते हैं, अपने जाल जो डाल के आते हैं मछली अछली के लिए।
और ये दूसरे ब्रिज की तस्वीरें हम दिखा रहे हैं। दो ब्रिज हैं यहाँ पे, दो पुल हैं यहाँ पे और बहुत लंबा पार्ट है, करीब करीब एक किलोमीटर का पार्ट है जो ये ब्रिज, दो ब्रिज बने हुए हैं। करीब 38 से 40 इसके पिलर हैं, 38-40। अब आगे की जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं पूरे रेत की तस्वीरें हैं। और ये जो कुछ लोग दूर दिख रहे हैं तो हम ये आपको दिखा रहे हैं जो यहाँ ट्रेनिंग वाले जो कुछ लोग आते हैं, जो युवक हैं, नौजवान हैं, वो यहाँ एक्सरसाइज करने आते हैं, दौड़ने आते हैं और डेली का इनका काम है। ये जो हम राउंड दिखा रहे हैं गोल गोल, ये उनके दौड़ने का ही राउंड बनता है, यहीं पे उनकी दौड़ लगा करती है। किसी दिन हम आपको इनकी नज़दीक से इनसे बातें भी करेंगे, वो भी आपको दिखाएंगे। और धीरे धीरे दिन थोड़ा उजाला होने लगा है, करीब सवा पाँच, साढ़े पाँच यहाँ पे बजने वाले हैं। और यहाँ देखिए पक्षी भी दाना चुनने के लिए सुबह सुबह जो निकल पड़े हैं, वो भी अपना चुन रहे हैं। ये भी पूरा रेत निकल आया है यहाँ पे, जो तस्वीरें हम दिखा रहे हैं यहाँ पे। और ये जो ढील झील टाइप लग रहा है, ये संगम है दोनों नदियों का और ये चिल्ला की तस्वीरें हैं ये। तो इसी तरह से यहाँ कुछ और ख़ास बात, अब ये जो पुल हम दिखा रहे हैं, ये अब लगता है सिर्फ इंसानों के लिए ही ये पुल बना है, इसमें सिर्फ इंसानों के आने जाने के लिए, क्योंकि यहाँ गाड़ियाँ तो आती नहीं है, बिल्कुल से बंद हो गया है। क्योंकि इसकी स्थिति आप देख सकते हैं, ये ऐसा लग रहा है कि पुल में खड्डे नहीं हैं, पर कि खड्डे में पुल बना हुआ है, ऐसा लग रहा है। तो ये पूरा पुल जो है एक किलोमीटर का, इसी तरह इसकी जर्जर हो गई। आज की तस्वीरों में इतना ही दोस्तों।